आज हम स्टार्ट करेंगे एक रीडिंग कॉम्प्रेंशन जो कि मैंने एक प्रीवीश यर कोश्चन पेपर से लिया है सीमेट से वह आज हम रीडिंग कॉम्प्रेंशन उसका करेंगे सॉल्फ and let me know in the comment down कि आपको यह अच्छा लगा कि नहीं लगा यह session so let's start without further doing the delay so starting this video I would like to share some tips and tricks to solve the reading comprehension so guys actually आप सभी को पता है कि reading comprehension major part play करता है comprehension में और इसका most of the part हमें अच्छे से solve करना पड़ता है क्योंकि यह major weightage रखता है English में तो इसको solve करने की में कुछ आपको tricks बताऊंगा और उसके हसाब से मैं हर देन इसकी reading comprehension की कुछ practice पेपर से डालूँगा आपके लिए जो previous year question paper से लेकर रखेंगे हम लोग जो की सबसे ज़्यादा relevant होंगी तो इससे आपकी practice भी हो जाएगी और आपको पता भी चलेगा कि actual exam में कैसे reading comprehension आते हैं अगर आप बेंगे की exam के लिए प्रिपेर करता है तो इसके अलग reading comprehension का level लेवल लेवल होता है हर exam की reading comprehension का level अलग-अलग होता है यह तो आप मेरे से agree करेंगी ही करेंगे तो हम basically आज basic type का reading comprehension देखते हैं जो मैंने बहुत basic exam से लेकर रखा है बहुत ही अच्छे होते हैं no doubt बट मेरे लिए यहां पर time बचाना नहीं तो मेरे एक्जाम में सेलेक्शन नहीं होगा तो और मांक्स मुझे चल्दी से चल्दी लेने हैं तो उसकी लिए मैं बताता हूं आपके लिए सबसे बहुता है कि आप exam के सीधे सीधे questions पर जाईए तो इन्हें एक बार सारी questions को कर लिए कहां कहां पर क्या गया देखना है इसमें दिखाया है तो इन्हें पूचा तो एक जिए एक ही question हो गया हमारा ठीक है दूसरा question इन्हें पूचा है इन्हें लोकमान तेलक्स के बारे में भी पूच लिया है तो इसको भी हम देख लेंगे इसको भी हम देखते हैं यहाँ जादा फोकस करना है तीसरा question हो गया इनका which of the following is the general tendency of the critics according to the passage अब इन्हें यहाँ पर इन्हें पर फोकस कर रहा है पूचा है यहाँ पर पता होना चाहिए किसी के बारे पूचा है रिफॉर्मर के बारे पूचा है कि वो कभ अफेक्ट बनता है ठीक डान इंडस्टेट एंड विच फॉल्विंग राइटर्स इस ओंगें भी मोरल इंदेर प्रोफेशन लाइफ और लेकन पब्लिक लाइफ तो नहीं पर एक राइटर के बारे पूचा है जो मोरल परस्ट लाइफ में और लेकों इंडी पब्लिक लाइफ मैं कुछ नहीं कर रहा हूं बेसिकली मैं सारे कॉश्चन्स पहले पढ़ा नहीं और मेरा कुछ नहीं है पहले टेक्निक मेरी यही है ताकि मैं जब लीडिंग और यह हमारे यहां पर इतने कॉश्चन बंदते हैं इसके तो अब हम कोशन नहीं करेंगे हम समझ में आ गया एक बार हम सारे कॉश्चन को फिर रिख से दिख लेंगे इसमें उनकी लाइफ के बारे में पूछा है इसमें उनने क्रेटिक्स के बारे में पूछा है यह आप कि वो किस की चीज के बारे पूछ रहा है मैं आपको ट्रिक बतानों के आपको सॉल्फ कैसे गना रिडिंग ओम इंजिन तीक है फिर आपको रिफॉर्मर के बारे में लिखना कि और यह पूछ लिया थे लिए ने तो यह भी आपको निव क्वार्वी सेट्व एक बारे में प्रोंग था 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 यहां सिप्वार्द के वारें नाया था तोइसे क्षियर रिफ्षी राइन के वारें कोई लिखना था और यहां बॉसरी बात करिंगे निउस्पेपर इन इनोरमस आफेक्ट तो आप को याद होगा कि है सी रिटिंग के भारे में भी क्वेशन ए ऐसे घ्र के जुंशा को मैं रिक भूम हौँ है होग Dakota विन दिया Medhi आप पैसेज पढ़ दिए पूरा पैसेज पढ़ दो आप ठीक है और अपने हसाब से आप अपने आनसाल देने के कुछिश करेंगे ठीक है अपने आराम से पढ़िए कोई दिख्कत नहीं मैं आराम से अपने अंदर पढ़ रहा हूँ एक राइटर वाला कोउच्चन भी आया था जैसे मुझे याद है एक राइटर वाला भी कोउच्चन था वह दीखलेगे एक राइटर पर भी कोउच्चन था right your right एहां ये अड़को कोशन आयदा रटकर पर तो मैं कुछ नहीं कर रहा हूं दो यहां पर आइटर की लाइव ठीख है अर राइटर को डेफाइन कर आए नोब ऊमेने कुछ किया बेसिक्लिंड उसको ठीख है अब अら राइटर व सेट स्पें इन यूडिधी आ कि यहां पर उनका कुछ इंप्रेश्मेंट का भी चलता है वह भी देखना पड़ेगा यह मुझे कुछ इंप्वर्टेंट लग रही है यह वाला पाट सरकल गल दी है मैं इसको बाई हम लोगों ने पर से पूरा में यह पड़ दिया है सोरी मैं इसको फिर से ले जाता हूँ आप है हाँ ये इसके बार हमने इसको अच्छे से पढ़ दिया है एक बार आप चाहें तो मैं इसको यहाँ पर सेट कर रहा हूँ आप पॉस्ट करें पूरा पढ़ सकते हैं ठीक है इसक्रीन की मुझे साइज में कुई कमी नहीं लग रह सब्सक्राइब तो यह चीज हमने देखा इंपरिजमेंट वाली चीज थी वहां पर इन्हें बोलाएं कि इस इंफ्लूएंस वह इंप्रूएंस इंप्रूएंस से पहले तो मेरा अंसर कुछ नहीं होगा यहां पर देखिए अब जैसे मैं आपको अंसा देखा दूँ यहां हुआ है तो बैसे करी आफ्टर सब्सक्राइब यह तो गलत हो गया यह यह जो बात ही थी नहीं ठीक है डिलीवर्ड इस पीसे टीजिए यह ऐसी कोई बात नहीं लिखी डिवर्ट इस अध्यूट्स आपको नहीं लिखा बेफूर इस इंपरिजमेंट यह बात लिखके आई लाइफ का भी हमने टिक करके रखाता है इसा कुछ फिर सेंपड़ लेंगे अगर आपको मल नहीं रहा हो तो आप फिर से बढ़ सकते हो इसको मैंने फिर से सट कर दिया पूस करके इसको पूरा बढ़ सकते हो और रोलो आप एक्जम्पलरी लाइफ के बारे में उन्हें और तो अब यहां पर मैंने देख लिया पड़ दिया इसको समझ लिया अमें यहां पर नीचे जाओंगा ठीक है तो हमने क्या है तो इस बाहुत पूस नहीं है ठीक है यह तो कड़ जाएगा यह जेली की बात ही नहीं क्योंकि लोकमान तलग से ले एक्जम्पली लाइफ व सब्सक्राइब है उन्हें लॉस्वास का भी कोई चक्कन नहीं था और वेसली जब मेरे सारे के सारे options कट गए तो मेरा आखरी option बचा वो मिरा आंसर हो गया दब भूब बुक्स रिटन बाहें वार्वे यूसफुल ड़नेंडस्टिड तो भाई यह भी पकी बात हो हमने फॉलिंग जन्रल टेंडेंसी और ग्रीटिक सब्सक्राइब पैसेज ठीक कुछ नहीं क्रिटिक सवाले पर हम चलेंगे और चुलिए यह चीज कर सकते हो जैसे यह पैसेज़ें तो आप अपने रफशीट पर वहां पर जो आपको मिलेगी क्या कहते हूं पर जो आपको मिले बारे मीं लिख सकते हों कि अन्ने उसके बारे में बताया किस के बारे में बताया क्या कहती है क्या क्यों कि वार्निते थे नहीं utterly सब्सक्राइब कर दो अपने हर पैराग्राफ को बता दो क्या रहा है यह आपको बता मैं मानदा हूंगी इसमें तॉड़ा आपको ज्यादा टाइम इस नहीं है ना पड़ेगा इस इंफ्लूमेंस वह मल्टी इंप्लाइट थाउजंड फूल्डर वाइंप्रिजमेंट की बात कर दी लोगी ठीक है आगे बड़ाओ अब अब इन्हें अपने दुवान सा तो हुआ है बिच अब दी फोलिंग सा जनरल इस नहीं पर पर रहता है यहां पर पूरे पर आग्राम की वात यहीं पर हुई है बिसे इलिए यहीं पर मिलेगा सीधी बात है सब दों को डूड़ना है कॉंप्रेंज बिलकुल नहीं लगा हम खटाकर सोल करते हैं तो फॉल्ड वन्स तो फांड इफॉल्ट विद वन एंड अधर एक्स्प्रेशन ऑफ रहे तो प्रेज दी अधर राइटर से इसाथ करता नहीं डिक्रिटिक आगे बढ़ते हैं इंदा कॉंस्टेक्टों पीपैसिजारफ कॉंटेक्स्ट औफ एक्साथ यह सारे ओप्शन्स अप पड़ लीजिए यूट क्रिटिक आपके चार पॉंट्टों में से हम basically देख रहा हैं कि इनमें से कुन सामें मिल जाएगा तो हम reformer का paragraph हमने पहले ही annotate कर दिया था कि उपहला graph number one था मैंने reformer की बाद यहाँ पे कर दी थी यहाँ मैं याद होगा और आप इसको नहीं याद रख सकते हैं तो आप अपनी rough sheet पे लिख लिए ठीक है मस्ट नू what's most people in authentic life reformer को पता होना चाहिए कि people को क्या authentic life में move कर रहा है सरफ writing से काम नहीं चलेगा यहाँ पे लिखा भी writing से काम नहीं चलेगा ठीक हो तो बस हमने यह एक लैंग पढ़ लें अब इसी स्वाल हो जाएग आप देखना ठीक क्युश रीक एक जन्रलिस्ट एन अब्जेक्टिव व्यूपॉइंट एसी तो कोई बात ही नहीं हुई लेकर अभी हम इसको इसको इलिमिनेट नहीं घरते हैं ठीक है पढ़ते रहते हैं इसको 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 आफ एक्सेलिक्टिव राइटिंग स्टाइल तो हम नहीं तो पढ़ाएगी अब्जेक्टिव व्यूपॉइंट ठीक है साथ एलिमिनेशन करके आप तीस रिटर की होती है कि हम चीज का आप एलिमिनेशन करो बिना एलिमिनेशन के आपके आपके आंसर नहीं आ सकते ठीक है बिशुब दीपोलिंग टाइप्स और राइटर्स के इन भी हम मोरल इन परस कर लिए ये वीडियो को को आपको करना है तो तो बेना पड़े आपको सॉल्फ करना यहीं तो तो कूरी लगा के आप जैसे हमने परने आनोर देट कर रहा था था कि पैहले वाले आक्री तो बिल्कुल ही में भाटा दूँगा इसको क्योंकि यहां पर क्रिटिक की बाद चले थी यहां पर हमार उसकी और हमें बात करनी थी कि इसकी पर्सनल लाइफ के ऐसे राइटर्स को जो मुरा सो पर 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 अपनी पबल्लीक लाइफ को जीते हैं ठीक है उनकी बात करने हैं इन विज़ हैस इंफ्लूएंस इस इंपन्टिप्लाइड वाइड थाउजन फूल इस अभी कुछ नहीं है सेकें पर अगर आप आराम से पर जाहिए चाहिए उपर से नीशे जाहिए हमें बेसे लिए अंसर को सही करना है कहीं से भी आप जाहिए आपको आंसर कोई मिलेगा ठीक है अब आप देख रहे होंगे इस सेकंड पैराग्राफ में अपने ध्यान से बढ़ाई यहां पर आंसर इसका चुपा हुआ है ठीक इस नहीं रहता है ठीक है तो हम अभी यह चीज यह चीज हम इसका ठीक है अब यह चीज हम इसका देखते हैं डियुलिटीस की बारे में बात होई है ठीक है अब इनने पूचा है कि इस तो देखा लेकिना है और मोरल पब्लिक लाइफ के बारे में तो कुछ पता ही नीचला वापे सम उपर जाएंगे देखना है कि है कहा ह अब यह चीज है ठीक है यह मिल गया है यह फस्ट पर अगरा आप अब यह थाट पर भी नहीं पूर तो नहीं पर देखना पड़ेगा एनोटेशन के यह फायादे होते हैं तो और रफ शीट पर लिखते जाएगा कि कौन कौन से आपने स्किम कर ली है कि नहीं किये तो यहा फ्रेंटिशडी ओभडेशन को Sun delay biological that open all the new कि घृट फेस दें नोट मुरुथी नहीं प reader नेकल। देव और प्राइबिटलाी नोट वाइस वरसा थेक है तो उन्हें यहां पर पूरी बात लिखी हुई है कि वो moral in public life like in the private life not vice versa थेक है तो बाप पर समझाएंगे और हम इसके आप आंसर को देखेंगे ठेक है इसे काफी अपसे को आप कैसे जोल करोगे हम बापस दिहान से उसको पढ़ेंगे अब मुझे भी दिखना पड़ेगा कि क्या है चक्कन खलता अंसर नहीं दे सकते होगी हमाँ साथ सारी आंसर सही होने चाहिए all of their wise versa all the new अब तो बेसिकली मुझे समझे में आया है कि authenticity के बारे में बात हो रही है ठीक है तो मैं यहाँ पर eliminate कर दूँगा यह तो आउट ही हो गया दूसरों राइटिंटिक लाइफ तो यह आपका हो जाएगा आंसर सारे स्कॉश्चन का समझ रहा है तो यह तो बहुत ही मतलब उनका अफेक्ट था इंटी पीपल सब्सक्राइब कोई बात ही नहीं करें यह यह विलिमिनेट हो गया और इसके साथ आपका पूरा आज का आर्शी स्वाल हो गया और यह दूसरी को फिर से देख सकते हैं और मैं डेली ऐसे आर्शी आपके लिए लिए आउंगा जो प्रीवी से कोशन पेपर से आए हैं आप गलत आर्शी मत स्वाल्व करिए मैं सही बोल रहा हूं आपको सही आर्शी का आपको आईडिया होने चाहिए जैसे सौल्व करनी है हमने अच्छे से साथी को स्वाल हो गया और तिन ट्रिक्स का स्थमाल गया मैं आपको फिर से बता दू को पहली ट्रिक है कि कॉस्चन को पढ़ दो ठीकि उससे फिर आपके सारी सारी सारे कॉस्चन पढ़ लो रफशीट पे की वर्सलेख लो जैसे क्रिक के बारे में बात होई है और फिर लुसरे स्टेप मुद्ध होता है कि फिर आल्सी को और उसमें वह सब ढूढ़ो जो कशन में थे उसको जो कर सकते हो तीसरा सबसे आखरी यह वो तीटर क्या स्टमाल करो क्योंकि उससे आपके पता हो जायते हैं आपको तो आज आप जैसे कि देख रहा हूं कि हाथ 10 नवंबर है तो आज के लिए इतना ही अगर आप वीडियो को लाइक आया तो आप जरूर शेयर करें मैं अपने चैनल पर डेली एक आर्सी करवाऊंगा आपके लिए अवलकिवाऊंगे और चाहे आप इस्टार्स यहां से यहermate दे रहा हुग सिमिट शाहिए मयत्व गाइज औरब एम dependency सब्सक्राइब हो सब JI Famous अब करब मेंमें जाहिए